नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आपका अपने टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे आज हम आपके mptet varg 3 previous paper की बात करेंगे और ये 8 मार्च का जो प्रीवियस पेपर आपका हुआ था फर्स्ट शिफ्ट में, उसका हम सॉल्व करने वाले हैं पूरा सोल्यूशन के साथ। मैथ्स के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो सॉल्व करेंगे, जो टफ क्वेश्चंस पूछे गए थे। साथ ही साथ आपके जो E V S, C D P, pedagogy जो आपको कठिन लगा था अब वो आसान ज़रूर होगा, क्योंकि सभी को पता है वर्ग 3 की एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा, mptet varg 3 का टेस्ट होगा, इसके बाद सिलेक्शन का एग्ज़ाम अलग से होगा। तो जो लोग क्वालिफाइड है टेट वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म डाल सकते हैं एक एक्सपीरियंस के प्रैक्टिस के तौर पर। जो लोग क्वालिफाइड नहीं है उनके लिए एक और मौका है सभी के लिए। तो चलिए देर न करते शुरुआत करेंगे। पहले हम जैसे एग्जाम में पूछा गया था हिंदी पूछी गई थी तो वही शुरुआत करेंगे। प्रश्न पूछा गया था मुहावरे या लोकोक्ति का प्रयोग करना क्या कहलाता है, तो राइट आंसर था भाषिक अभिव्यक्ति को प्रभावी बनाना कहलाता है। दूसरा प्रश्न यहाँ पे पूछा गया था कि भाषा शिक्षण में अधिगम सामग्री का प्रमुख दायित्व क्या होता है, तो प्रमुख दायित्व होता है विषय वस्तु के कठिन स्थलों का उचित स्पष्टीकरण करना होता है। इसके साथ ही दोस्तों सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें गृहिणी जिनका सपना है mptet में वर्ग 3 का शिक्षक बनना, अध्यापक बनना, अध्यापिका बनना। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। साथियों गद्य पाठों के मौखिक पठन का मुख्य तत्व क्या होता है, तो आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पे गद्य पाठों की बात की गई थी और यहाँ पे शुद्ध शब्दोच्चारण यहाँ पे ई एस बी ने सही जो आंसर माना वो आपसे शेयर कर रहे हैं। इसके साथ ही इनमें से क्या विशिष्ट उद्देश्यों का एक गुण नहीं है। देख, देखिए विशिष्ट उद्देश्यों का गुण होता है कार्यपरक विशिष्ट और इनके आधार मनोवैज्ञानिक होते हैं, लेकिन इनका आधार दार्शनिक होता है, यह विशिष्ट उद्देश्यों का गुण नहीं होगा। इसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा गया था। अगला प्रश्न यहाँ पे पूछा गया था कि अहम केंद्रित भाषा की संकल्पना इनमें से किसके साथ घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई होती है। अहम केंद्रित भाषा की संकल्पना यहाँ पे पूछा जा रहा है, तो किससे जुड़ी होती है, जीन पियाजे जी की बात करते हैं। ई एस बी जी ने जो आंसर सही माना है उसी अकॉर्डिंग आपका स्कोर जनरेट हुआ है, उसी को हम आप सभी से शेयर कर रहे हैं। इनमें से मूल्यांकन का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है। देखिए मूल्यांकन का उद्देश्य ही होता है कि जो अधिगमकर्ता होते हैं उनकी उपलब्धि जानना और उनमें सुधार लाना। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था कि इनमें से लिखना सिखाते समय अध्यापक को किस बात को ध्यान में नहीं रखना है। आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिका हैं तो आप ये समझिए अगर आप लिखना सिखा रहे हैं उस समय आपको किन बातों को ध्यान नहीं रखना है। देखिए आपको ध्यान रखना है अध्यापक को स्वयं आदर्श लेखन बच्चों की समझ प्रस्तुत करना, ये आपको ध्यान रखना है। लिखने में सर्वप्रथम वर्णमाला का अभ्यास कराना, ये आपको ध्यान रखना है। छात्रों को बैठने का ढंग का उपयुक्त होना, ये आपको ध्यान में रखना है। लेकिन छात्रों में भेदभाव नहीं करना, ये ध्यान नहीं करना, क्योंकि छात्रों में भेदभाव तो करना ही नहीं है सभी आप, क्योंकि आप सभी के लिए बालक बालिकाएं सभी एक समान है, सभी बच्चे आपके लिए समान है, एक समान है। विज्ञान शिक्षण की वह विधि है जिसमें विद्यार्थी को खोजी के रूप में कार्य करने का अवसर दिया जाता है। ये कौन सी विधि है, किस विधि में दिया जाता है? ह्यूरिस्टिक विधि। जहाँ पे खोज संबंधित विधि की बात की जाए, खोज की बात की जाए तो समझ लीजिएगा ह्यूरिस्टिक विधि की बात की जा रही है। अगला प्रश्न पूछा गया था, इस कथन में व्याकरणिक, व्यवहारिक तथा सैद्धांतिक होता है, इससे आप क्या करेंगे? पूर्णतः सहमत होंगे, क्योंकि व्याकरण व्यवहारिक तथा सैद्धांतिक होते हैं, दोनों चीज़ें आपकी सही दी गई। अगला प्रश्न पूछा गया था कि द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी सीखने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो सेकंड लैंग्वेज में देखा जाए हिंदी भाषा सीखने का मुख्य उद्देश्य है कि दैनिक जीवन में हिंदी समझना, बोलने की क्षमता का विकास करना। तो बहुत ही सिंपल साधारण से प्रश्न पूछे गए थे। इतने में आप लोग जो क्वालिफाइड नहीं हो पाए हैं, ज़्यादा अंक नहीं ले पाए हैं, तो वो हम उन चीज़ों को समझें, जानें कि किस प्रकार से क्वेश्चन को आंसर सही करना है और आने वाले एग्जाम के लिए बेहतर तैयारी कर सकें। देखिए दोस्तों, कविता शिक्षण के अंतर्गत सिखाने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? अगर कविता शिक्षण के सिखाने का प्रमुख उद्देश्य ही होता है भाव की अनुभूति, क्योंकि कविता में रस की अनुभूति, भाव की अनुभूति, अनुभूत शब्द आपको याद याद रख लेना है। अगले कविता शिक्षण के अंत में सस्वर पाठ के सोपान का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? अक्सर आप देखते होंगे कविता शिक्षण में जो होता है, कविता में क्या होता है, अंत में सस्वर पाठ का सोपान होता है। इसका उद्देश्य यही होता है कि कविता के भावों को अवगत कराया सके, यानी जो कविता के हाव भाव होते हैं उनको समझा जा सके। इसके बाद आपके प्रश्न पूछा गया था, mptet 2020 में फॉर्म अप्लाई हुआ था और एग्ज़ाम सभी लोग पता है कोविड के कारण 2022 में एग्ज़ाम हुआ था। ठीक है, भाषा शिक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पाठ्य पुस्तकों की उपयोगिता नहीं होती है? देखिए दोस्तों, पुस्तकें मौलिक चिंतन की सशक्त पृष्ठभूमि को तैयार करती हैं, पाठ्य पुस्तकें शिक्षा का मार्गदर्शन करती हैं, पुस्तकें ज्ञान प्राप्ति का सशक्त साधन होती हैं, पुस्तकों के सहारे व्यक्ति बिना गुरु के भी ज्ञानार्जन कर सकता है। लेकिन पाठ्य पुस्तकें शिक्षक व छात्रों के ज्ञानार्जन का महत्वपूर्ण साधन, ये गलत है, क्योंकि शिक्षा कहीं से भी पाई जा सकती है, बिना किताबों के भी, बिना पाठ्य पुस्तकें भी शिक्षक, शिक्षा जो है प्राप्त की जा सकती है। किस विधि में छात्रों को पहले पाठ्य विषय का पूर्ण ज्ञान दिया जाता है, फिर उसके विभिन्न अंगों से संबंध जो है स्थापित किया जाता है, वह कौन सी विधि है? देखिए, ऐसी विधि जिसमें छात्रों या बालक बालिकाओं को पहले पाठ्य विषय का पूर्ण पूर्ण ज्ञान दिया जाता हो और वह कहलाता है मिश्रित विधियों द्वारा सीखना। अगर मिश्रित विधि द्वारा बच्चों को सिखा रहे हैं तो उससे पहले आपको पाठ्य विषय का पूर्ण ज्ञान आपको बच्चों को देना चाहिए। अब आइए बात करेंगे पैसेज गद्यांश।
हम सभी चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में कतिपय उल्लेखनीय खोजों से परिचित हैं। इस प्रकार से आपका गद्यांश पूछा गया था। और आइए इस गद्यांश से प्रश्न करते हैं कि निम्नलिखित में से चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में खोजों के द्वारा अब तक क्या संभव नहीं हो पाया है। देखिए, खोजों के द्वारा संभव हो पाया कि एंटीबायोटिक पे, पेनिसिलिन की खोज हुई है, एंटीबायोटिक्स की खोज हुई है, पेनिसिलिन का आविष्कार हुआ है, लेकिन संक्रामक रोगों का उन्मूलन यह संभव नहीं हुआ है, क्योंकि समा-, उन्मूलन नहीं करना, उन्मूलन मतलब होता पैदा करना, बढ़ाना, तो हमें दबाना है ना कि बढ़ाना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ लेना है अच्छे तरीके से। बात करेंगे अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन चेचक के टीके के आविष्कारक थे? तो बहुत सिंपल सी बात है, सभी लोग जानते हैं, एडवर्ड जेनर की बात करेंगे, चेचक की जब भी बात की जाती है, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द दीर्घ संधि का उदाहरण है। अब संधि पूछी गई तो वो भी दीर्घ संधि का प्रश्न आया हुआ था। तो सभी लोग जानते हैं जिसमें छोटा बड़ा मिलके बड़ा में परिवर्तित हो जाता है वह हमारा दीर्घ स्वर संधि कहलाता है। स्वार्थी, स्वाधन आर्थी बराबर स्वार्थी, छोटा वा छोटा आ बड़ा आ मिलके बड़ा में परिवर्तित हो जाता है, वह हमारा कहलाता है दीर्घ स्वर संधि। अगला, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द का चयन करना है। अब पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसक, तीन लिंग होते हैं। तीन लिंग में हमें पुल्लिंग जो होता है वह कहलाएगा लोहा, लोहा यहाँ पे पुल्लिंग कहला जाएगा। बाकी आपके अकॉर्डिंग सभी लोग अश्विनी हो गया, कावेरी हो गया, ये कौन सी हो जाएंगी, स्त्रीलिंग हो जाएंगी। लेकिन घबराहट क्या होगा सभी लोग बताइए, घबराहट कौन सा शब्द होगा, ये आपको कमेंट करके बताना है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। आपके लिए इसलिए बोलें क्योंकि आप लोग भी जागृत रहें, मतलब एक्टिवेट रहें, एक्टिव रहें आप लोग भी कमेंट करने के लिए प्रश्न को। केवल आपको यहाँ सुनने नहीं आना है कि आप लोग सुनना रहे हैं बस इसका ये आंसर था, इसका आंसर था, जिस प्रकार से सुन रहे हैं वैसे आप भूल भी जाएंगे और आने वाले एग्जाम के लिए तैयारी आपकी नहीं हो पाएगी। और आने वाले एग्जाम के लिए तैयारी करना है तो अच्छे तरीके से समझना है। और आने वाले मैथ्स के क्वेश्चन में रफ पेन कॉपी लेके बैठिए, स्वयं भी क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, क्योंकि आने वाले एग्जाम में उसी रिलेटेड ही क्वेश्चन आने वाले हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कुछ संक्रामक रोग उन्हें खत्म कर देने के हमारे प्रयासों के खिलाफ कैसे लड़ते हैं? तो वह दोस्तों वैक्सीनों के प्रभावहीन बनाने की शक्ति विकसित करके लड़ते हैं। और ऐसा वैक्सीन से संबंधित प्रश्न पूछना इसलिए हुआ क्योंकि कोविड के टाइम के बाद एग्जाम हुआ है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द प्रत्यय का प्रयोग कर बनाया गया है? तो सभी लोग जानते हैं प्रत्यय जिसमें प्रयोग हुआ, प्रत्यय कहाँ पे होता है? शब्दों के बाद होता है, जैसे मिलाप, मिलाप में क्या है? प्रत्यय। और इन सभी में क्या है? उपसर्ग है। दोनों, दोनों चीज़ों को समझ लेना है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। उपयुक्त गद्यांश में संदर्भ असत्य कथन। अब गद्यांश को पढ़ेंगे तभी हमें पता चल पाएगा कि सत्य असत्य कौन है। तो इसमें असत्य जो था कि हम एक भी एंटीबायोटिक के बारे में नहीं जानते, यह सत्य है।
हम चेतक तथा पोलियो जैसे रोगों की रोकथाम को समझ सकते हैं। हम इस विश्वास के आधार पर निश्चित ही अपने आप को झूठी तसल्ली दे सकते हैं। हम सभी चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में हुए कतिपय उल्लेखनीय खोजों से परिचित हैं। ये होगा, लेकिन थर्ड वाला ऑप्शन जो है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सही हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव प्रश्न था, नेगेटिव ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा। अगला, निम्नलिखित में से किसे चिकित्सा शास्त्र का जनक माना जाता है? आप सभी लोग बताइए, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे माना जाता है? हिप्पोक्रेट्स को माना जाता है। इसके बाद अब काव्यांश दिया गया है। काव्यांश क्या दिया गया है? मैं विकारी तुम निर्विकार, निराकर मुझ में लेते हो आकार, रजनी के ललाट पर उज्जवल यूं मिटाते हो उदय कलुष, मैं आधे तुम आधार, मेरे मन के एकाकी क्षण क्षणों को तुम ही तो भर भर रहे हो, बताओ तो क्यों लगता है मुझे मेरे हृदय के असंख्य अनुवाद वो अनहद नाद सुन रहे हो, समझ रहे हो। ऐसा काव्यांश दिया गया है और इस काव्यांश से संबंधित अब प्रश्न करेंगे। साथियों, प्रश्न आ चुका है कि निम्न से उपरोक्त पंक्तियों के रचयिता का नाम बताइए। तो इसके रचयिता है अनुपमा त्रिपाठी। और आपको याद होगा रचयिता किसी आपने जब हम पेपर का एनालिसिस कर रहे थे डेली, तो वहाँ पे रचयिता भी बताया गया था कि एक दो क्वेश्चंस रचयिता के भी पूछे गए हैं। ठीक है, तो सारी चीज़ें वो आपके सामने आ रही हैं कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे, क्योंकि लोगों के बताए द्वारा ये प्रश्न जान रहे थे, लेकिन अब हम ए टू जेड आपको दिखा रहे हैं किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे और यह प्रश्न पूछा गया था। निम्नलिखित में से ज्योत्सना का अर्थ क्या होता है? तो ज्योत्सना का अर्थ होता है चंद्रमा का प्रकाश। जब चंद्रमा का प्रकाश रात्रि में होता है उसको ज्योत्सना बोला जाता है। ठीक है, I hope सभी लोग समझ रहे होंगे अच्छे तरीके से। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न साथियों, उपयुक्त पंक्तियों में इनमें से किस शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है? देखिए, पंक्ति में सौंदर्य हुआ है, उज्जवल हुआ है, अनहद हुआ, लेकिन मधुरता का प्रयोग नहीं हुआ। जब आप गद्यांश पढ़ेंगे, पंक्ति पढ़ेंगे तो आपको अच्छे तरीके से पता चल जाएगा। ठीक है, I hope सभी लोग समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न प्यारा सा प्रश्न पूछा गया था कि इनमें से कौन सा उज्जवल का विलोम। अब उज्जवल का विलोम क्या होता है? धूमिल। ठीक है, उज्जवल यानी जलता हुआ, साफ दिखाई देना, धूमिल मतलब साफ ना दिखाई देना। ठीक है, तो दोनों चीज़ें आपकी क्लियर हो चुकी हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से निर्विकार में कौन सी संधि होगी? अब निर्विकार, अब निर्विकार में यहाँ पे संधि पूछी जा रही है, तो निर्विकार की संधि हो जाएगी विसर्ग संधि, निधन विकार। ठीक है, तो संधि भी पूछी गई थी आपकी। ठीक है, प्रत्यय उपसर्ग भी पूछा गया था, तो कोई ऐसा नहीं था। शब्द जरूर हाँ नए होते हैं, तो थोड़ा समझना पड़ता आप सभी लोगों के लिए। इनमें से कौन सा शब्द अविरल का पर्यायवाची शब्द नहीं है? यानी अविरल का पर्यायवाची आपसे आना चाहिए। अविरल का पर्यायवाची अविच्छिन्न होता है, निरंतर होता है, सघन होता है, लेकिन तपस्विनी नहीं होता। इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सी ऑप्शन को सही माना गया है। ठीक है, वही आपका काव्यांश है, उसी काव्यांश से अब प्रश्न करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपसर्ग का विलोम प्रयोग कर बनाया गया है? यह प्रश्न आपका पूछा गया था, ऐसा शब्द बताना कि उपसर्ग का प्रयोग कर जो बनाया गया हो, और वह है निराकर। निराकर ऐसा शब्द है जो उपसर्ग का प्रयोग कर इसमें बनाया गया है। और अगला प्रश्न है जो कि पेडागॉजी का प्रश्न है कि अध्यापक का कौन सा कार्य उपयुक्त अधिगम वातावरण बनाने में मदद नहीं करता है। देखिए आपका बताइए, क्योंकि आप सभी लोग अध्यापक हैं, शिक्षक बंधु हैं, सभी लोग, आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान है। सभी लोगों को कमेंट करना है, फीडबैक करना है। जो भी आपका इन्फॉर्मेशन हो आप शेयर कर सकते हैं, जो भी आपकी राय हो आप शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि आपका अपना टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार, अवर टीचर्स फैमिली है। तो साथियों अध्यापक यानी आप ये बताइए कि इनमें से अधिगम वातावरण बनाने में मदद नहीं करता है, यानी बच्चों को स्वतंत्रता का भाव देना ये मदद करेगा, बच्चों को सुरक्षा का भाव देना ये भी मदद करेगा, बच्चों को निर्भय बनाना ये भी मदद करेगा, ये अधिगम वातावरण बनाने में मदद करेंगे। लेकिन बच्चों को अन्य बच्चों की आलोचना कर देना ये आपके अधिगम वातावरण की मदद नहीं करेगा। तो सिंपल से सभी लोग समझ गए होंगे। ठीक है, ये हमारे हिंदी लैंग्वेज के तीस प्रश्न हम निकल लिए। हिंदी प्रश्न पूछा गया ताकि सरल लोगों को लगे। अब आइए मैथ्स की बात करेंगे, जो काफ़ी टफ क्वेश्चन भी पूछे गए थे और किस किस एग्जाम से आपके क्वेश्चन रिपीट हुए हैं ये भी बताएंगे। जो आपका जेल प्रहरी के एग्जाम हुआ था ना, वहाँ से भी दो तीन क्वेश्चन पूछ लिए गए हैं। कहाँ पे mptet varg 3 में पूछ लिया गया है, जो कि सिलेबस में ऐसा था ही नहीं। तो काफ़ी अटपटा जो है एग्जाम में प्रश्न पूछे गए थे। आइए जानते हैं किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे और इनका सही सोल्यूशन क्या होगा। प्रश्न है कि एक संख्या को उसके दो तिहाई जोड़ने पर 150 परिणाम मिलता है, वह संख्या क्या होगी। अब समझिएगा, मान लीजिए कि वह संख्या x है और x में क्या करना है, दो बट दो तिहाई जोड़ देना है, यानी कि दो बटे तीन एक्स बराबर वह संख्या 150 परिणाम है, वह संख्या निकालना है। बस एलसीएम ले लीजिए आपका, यहाँ पे आ जाएगा three x plus three into three two x equal to one fifty. Three को यहाँ गुणा कर दीजिए, तीन दो पाँच एक्स बराबर कितना हो जाएगा, ठीक है, इसलिए बोल रहा हूँ रफ पेन कॉपी रख लीजिएगा। पाँच एक्स बराबर हो जाएगा one fifty into three, x बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ फाइव आ जाएगा, फाइव को फाइव थ्री थर्टी आएगा, थर्टी का थ्री से गुणा करेंगे नाइन्टी आ जाएगा। अब देखिए नाइन्टी किस ऑप्शन में दिया गया, आप देखेंगे डी ऑप्शन, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न क्या पूछा गया था यहाँ पे कि बयालीस वर्ष बाद एक व्यक्ति की आयु अपनी वर्तमान आयु की तीन गुनी होगी, उसकी वर्तमान आयु वर्षों में बताइए। अब ध्यानपूर्वक समझिएगा, मान लीजिए किसी, उसकी आयु एक्स वर्ष मान लीजिए, बयालीस वर्ष बात कर रहा है तो एक्स प्लस बयालीस कर लीजिए, अब कह रहा है कि देखिए यहाँ पे उसकी आयु लिखी हुई एक्स वर्ष उसकी है और एक्स प्लस बयालीस वर्ष बाद होगा तो एक्स प्लस बयालीस कर लेंगे दो। ये कह रहा है व्यक्ति की आयु अपनी वर्तमान आयु की तीन गुनी होगी, उसकी वर्तमान आयु एक्स है, ठीक है, और बाद में एक्स प्लस बाईस होगी, उसकी वर्तमान आयु की तीन गुनी होगी, कौन, उसकी बयालीस वर्ष। तो अगर वर्तमान आयु को भी हम तीन गुना कर दें तो दोनों हमारी वैल्यू बराबर हो जाएगी, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, थ्री एक्स दिया गया है यहाँ पे, यहाँ पे एक्स प्लस बयालीस दिया गया है, ठीक है। थ्री एक्स को अगर यहाँ पे माइनस एक्स में लाएंगे तो थ्री एक्स माइनस एक्स बराबर बयालीस हो जाएगा, तो टू एक्स बराबर बयालीस बचा, बचा कि नहीं बचा, टू एक्स बराबर बयालीस यानी फोर्टी टू, तो x equal to forty two upon two equal to twenty one. अब देखिए ट्वेंटी वन आपके सी ऑप्शन में दिया गया है जो आपकी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न। समझ में नहीं आया वीडियो पॉज कीजिए एक बार और रिपीट कर लीजिएगा, ठीक है, वीडियो को प्ले कर लीजिएगा। पांच छात्रों की औसत आयु छः वर्ष है, एक अन्य लड़का जो बारह वर्ष का शामिल हो जाए तो औसत आयु वर्षों में क्या होगी। बहुत ही साधारण सिंपल सा प्रश्न पूछा गया था, छोटा बच्चा भी कर लेगा, आप लोग भी कर लिए होंगे अवश्य। देखिए यहाँ पे पांच छात्रों की औसत आयु छः वर्ष है, यानी कि पाँच छः गुणे तीस टोटल हो गया तीस वर्ष। इसमें बारह वर्ष का लड़का जुड़ जाता है तो टोटल कितना हो जाता बयालीस। लेकिन पांच छात्रों का है, एक छात्र जुड़ गया, छः छात्र हो गए, तो बयालीस बटे छः कर लीजिए, भाई बयालीस टोटल एज हो गई, अब छः छात्र हो गए तो छः सते बयालीस, तो औसत यहाँ पे कितना निकल के आ गया, सात वर्ष निकल के आ गया। कब सात वर्ष निकला, जब ये बारह वर्ष का बच्चा उसमें शामिल हो जाता है, तो सात वर्ष यानी जो बी ऑप्शन दिया गया था वह आप लोगों को सही हो जाएगा। अब आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, उद्धव माधव से बीस वर्ष बड़ा है, बारह वर्ष पहले उद्धव की उम्र माधव की उम्र की दुगुनी थी, माधव की वर्तमान उम्र वर्षों में क्या होगी। एज आयु वाले पूछे गए थे ना प्रश्न, यही प्रश्न थे पूछे गए थे। आइए समझ लेते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। देखिए उद्धव का मान लेते हैं, उद्धव यानी यू डी इस डिवाइड कर देते हैं, यू को मान लेते हैं एक्स वर्ष, माधव को एम से डिवाइड कर देते हैं, इसको मान लेते हैं वाई वर्ष। अब बारह वर्ष पहले दोनों की आयु क्या हो जाएगी, एक्स माइनस बारह और वाई माइनस बारह वर्ष हो जाएगी, ठीक है, बारह वर्ष पहले। अब कह रहा है बारह वर्ष पहले उद्धव की उम्र माधव की उम्र की दुगनी थी। क्या कह रहा है, ध्यानपूर्वक पकड़िएगा, एक्स माइनस बारह उद्धव और वाई माइनस बारह माधव। उद्धव को वैसे हमने you divide किया था, चलिए एक्स वाई मान लेते हैं क्योंकि ज़्यादा सही होता है और दिमाग में एक्स वाई ही आता है कुछ भी हम माने, ठीक है।
तो चलिए x माइनस बारह यानी उद्धव का x माइनस बारह और माधव का y माइनस बारह। ये प्रश्न कह रहा है बारह वर्ष पहले उद्धव की उम्र माधव की उम्र की दुगुनी थी, यानी उद्धव की उम्र जो है माधव की दुगुनी थी, तो माधव को भी अगर दुगुना कर दिया जाए तो दोनों वैल्यू हमारी बराबर हो जाएगी, यानी माधव को दुगुना कर दिए। अब इसमें से हमारा क्या हो जाएगा, सॉल्व निकल आ जाएगा। इसको चलिए सॉल्व कर लेते हैं। अब आप बोलेंगे कैसे सॉल्व करेंगे। अब देखिए पहले आपने निकाला था कि पहले x वर्ष है और माधव क्या है, बीस वर्ष बड़ा है, बीस वर्ष बड़ा था ना, यानी कि x बराबर क्या हो जाएगा, बीस प्लस वाई या y प्लस बीस, एक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे x की वैल्यू हमें y प्लस बीस रख देना है, तो यहाँ पे y प्लस बीस कर दीजिए, माइनस बारह कर दीजिए, बराबर दो वाई माइनस चौबीस कर दीजिए, यहाँ से आपका y का मान निकल आएगा। ठीक है, y प्लस बारह आठ बचेगा यहाँ पे, बराबर टू वाई माइनस चौबीस के होगा। अब देखिए टू वाई है यहाँ पे, माइनस चौबीस को इधर लाइए प्लस में हो जाएगा, इधर लाएंगे माइनस में, तो टू वाई को एक वाई गया तो एक वाई बचेगा और माइनस चौबीस और इधर लाएंगे तो प्लस में हो जाएगा, तो चौबीस आठ कितना हुआ, बत्तीस, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, बत्तीस। उद्धव को हमने एक्स माना था, ठीक है, और माधव को हमने वाई माना था, वाई की वैल्यू हमारी आ गई, तो वाई की वैल्यू बत्तीस वर्ष, यानी बी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि माधव की वर्तमान आयु वर्षों में पूछा जा रहा है। ठीक है, अगर यहाँ पे उद्धव की आयु पूछा जाता तो बस कुछ नहीं करना था भाई, एक्स बराबर अपने क्या था, बीस प्लस वाई था, तो बीस अपने को प्लस कर लेना है इसमें। ठीक है, तो आपके उद्धव की भी आयु निकल आएगी। ठीक है, तो एग्जाम में किसी प्रकार का भी पूछा जाए तब आपसे निकल आए, क्योंकि आपको पता है एक वैल्यू का मान निकल आएगा तो दोनों हमें पता चल जाएगा। अगला प्रश्न है, एक दीवार की लंबाई चौड़ाई क्रमशः दी गई साठ चालीस, दीवार की लंबाई चौड़ाई का अनुपात बहुत ही सिंपल, कुछ नहीं करना है इसमें, साठ अनुपात चालीस कर दे, जीरो से जीरो कट जाएगा, छः अनुपात चार बचेगा, इसको भी हम दो से कट कर देंगे, दो तीन छः, दो दूनी चार, तीन अनुपात दो, तीन अनुपात दो आपके सी ऑप्शन में दिया गया बी जी बिल्कुल दस सेकंड में आंसर सॉल्व कर लेंगे आप। अगला प्रश्न है, चार और सोलह के बीच मध्यानुपाती हमें निकालना है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। अब मध्यानुपाती पूछने के लिए क्या कुछ नहीं करना, रूट के अंदर क्या करना है, बस रूट के अंदर होता मध्यानुपाती के लिए दोनों संख्याओं का गुणा एक्स वाई, तो रूट के अंदर क्या हो जाएगा, चार गुणे सोलह, सोलह चूको क्या होता है चौंसठ, और चौंसठ किसका वर्ग है, आठ का, आठ गुणे आठ करेंगे चौंसठ आएगा, तो रूट को बाहर निकालेंगे तो आठ आ जाएगा, तो यहाँ पे इसका मध्यानुपाती हमारा क्या निकल गया, आठ आएगा। यानी कुछ नहीं करना, रूट के अंदर दोनों संख्याओं का गुणा करके फिर रूट को बाहर कर दीजिए, वह आपकी वैल्यू निकल के आ जाएगी। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन को एक सेंटीमीटर के घनों को में काटा जाता है, मूल घन और कटे हुए घनों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। ये टफ क्वेश्चन है, लेकिन आसान तरीका हम सभी को बताएंगे कैसे सॉल्व कर लेंगे आप, आप सभी लोग सॉल्व कर लेंगे। देखिए यहाँ पे कह रहा पाँच सेंटीमीटर वाले भुजा वाले एक घन को एक सेंटीमीटर घनों में काटा जाता है। यहाँ से हमारा आंसर होगा। तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, घन है, घन में छः फलक होते हैं, सिक्स एक्स स्क्वायर इसका फार्मूला होता है। एस, एस का मान है पाँच, तो सिक्स गुणे पाँच का वर्ग यानी पच्चीस, और पच्चीस छक्का होता है एक सौ पचास। ठीक है, अब निकालना है एक घन सेंटीमीटर के घनों को काटा, तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, सिक्स एस की जगह हम एक का वर्ग कर लेंगे, क्योंकि पहले पाँच सेंटीमीटर था अब एक सेंटीमीटर था, तो एक कर लेंगे, तो यहाँ पे टोटल वैल्यू आ जाएगी, ठीक है, छः सेंटीमीटर, छः वर्ग सेंटीमीटर आएगी। अब देखिए दोनों में एक सौ पचास छः आया। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अब हमें यहाँ पे निकालना है पचम पच्चीस, पाँच का वर्ग आएगा ना, पाँच सेंटीमीटर भुजा का है तो ये वर्ग होगा, तो पचम पच्चीस। अब हमें निकालना कितना है, एक सौ पच्चीस घनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे, तो ये हमारा आ जाएगा छः गुणे एक सौ पच्चीस बराबर आएगा सात सौ पचास। और हमारा वैल्यू कितना आएगा, एक सौ पचास आया था, तो एक सौ पचास अनुपात सात सौ पचास कर दीजिए, जीरो से जीरो कट गया, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह पंद्रह पचहत्तर, एक अनुपात पाँच आ गया। अब देखिए एक अनुपात पाँच किस में दिया गया है, थर्ड ऑप्शन में दिया गया है, जो कि आप लोगों का सही हो जाएगा। ठीक है, अब आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। एक त्रिभुज का आधार पंद्रह सेंटीमीटर है, इसकी ऊंचाई बारह सेंटीमीटर है। एक नए त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी जिसका क्षेत्रफल दिए गए त्रिभुज का दोगुना और आधार बीस सेंटीमीटर हो। यह प्रश्न पूछा गया था। चलिए सभी लोग सॉल्व कीजिए, सभी लोग तैयार रहिए, रफ पेन कॉपी लेकर ही बैठे, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब इसे में ट्रायंगल बनाना पड़ेगा, नहीं चलिए ट्रायंगल बना लेते हैं। ट्रायंगल यानी त्रिभुज बनाना पड़ेगा, त्रिभुज ऐसे बनाना पड़ेगा क्योंकि दो त्रिभुज बनाएंगे। एक त्रिभुज का आधार पंद्रह है तो इसका पंद्रह मान लेते हैं और ऊंचाई बारह दी गई है। ठीक है, एक नए त्रिभुज, हम नए त्रिभुज को डिनोट कर लेते हैं, आपके दूसरा कलर डाल दें ताकि आप सभी लोग कंफ्यूज ना हो। ये हमारा एक नया त्रिभुज बन गया। ठीक है, चलिए अब ध्यान रखिएगा, सभी लोग जानते हैं त्रिभुज का ए क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई होता है। तो एक बटे दो कर लीजिए, आधार गुणे ऊंचाई यानी आधार हमारा पंद्रह और ऊंचाई बारह है। यहाँ से क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा दो छः पंद्रह छः का नब्बे वर्ग सेंटीमीटर। ये क्या आ गया, ये जो त्रिभुज दिया गया इसका आपका क्षेत्रफल निकल आ गया। अब नए त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है तो तीनों त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश, एक सौ अस्सी वर्ग सेंटीमीटर होता है। और इसके लिए फार्मूला क्या हो जाएगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पे प्रश्न में क्या कह रहा है, एक त्रिभुज का दुगुना है, त्रिभुज का दुगुना और आधार कितना बीस दिया गया है। तो एक सौ अस्सी में से आपका जो है आधार दिया गया है ना, ठीक है, तो इसके लिए हमारा यानी नए त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है, तो उसके लिए क्या होगा, एक बटे दो गुणे आधार बीस दिया गया, ऊंचाई नहीं दी गई जो कि हमें निकालना है, ऊंचाई को यू से डिनोट कर लेते हैं। तो एक सौ अस्सी बराबर हमारा ये चीज़ें आ गई थी। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो एक सौ अस्सी बराबर दो गुणे एक सौ अस्सी आ जाएगा और बीस यू आ जाएगा, यानी कि ट्वेंटी यू बराबर बीस गुणे एक सौ, सॉरी दो गुणे दो गुणे एक सौ अस्सी। तो यू बराबर क्या, यानी ऊंचाई बराबर क्या आ जाएगा, इतना बटे बीस, जीरो से जीरो, दो से दो, अठारह बचेगा, यानी अठारह सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई निकल के आ गई दूसरे नए त्रिभुज की। तो यही तो पूछा जा रहा है कि नए त्रिभुज की जो है आधार सेंटीमीटर है, तो एक त्रिभुज का आधार, तो नए त्रिभुज की ऊंचाई क्या होगी, तो ऊंचाई हमारी निकल के आ गई अठारह सेंटीमीटर। ठीक है, क्या पूछा गया, देखिए ये आपका जैसे त्रिभुज बना हुआ है, ये त्रिभुज है, ठीक है, तो यहाँ पे आधार इसका बीस दिया गया है, ये पंद्रह ये चौदह दी गई, ये पूछा जा रहा है, तो ये हमारी निकल के आ गई है अठारह। ठीक है, ऊंचाई पूछी गई ना, चलिए ठीक है, बात करेंगे अगले प्रश्न की। द्विघात समीकरण है, मूल निकालना। इसके पहले जो हमने कल का पेपर सॉल्व किया था, सेवन्थ मार्च का जो पेपर सेकंड शिफ्ट का है, तो एंड स्क्रीन पर सभी के पेपर मिल जाएंगे आप लोग, डेली पेपर होंगे आपके, डेली वाइज जो पेपर पूछे गए थे सारे पेपर हम सॉल्व करेंगे। सारे क्वेश्चन अगर आपने कर लिया तो समझ लीजिए सिक्सटी परसेंट आपके आने वाले एग्जाम के लिए क्वालिफाइड आप तो यहीं से हो जाएंगे, सारे पेपर अगर आपने अच्छे तरीके से पढ़ लिया, ये ध्यान रखिएगा। द्विघात समीकरण के मूल की अगर बात करते हैं तो इसके लिए द्विघात समीकरण का जब गुणनखंड नहीं निकलता तो उसके लिए फार्मूला होता है, और वह फार्मूला क्या होता है सभी लोग जानते हैं, x is equal to minus b plus minus under root is b square minus four a c upon two a, ये फार्मूला होता है। इस फार्मूले पे आपको वैल्यू मैं बता देता हूँ, ए बराबर यहाँ पे दो रख देना है, बी बराबर तीन रख देना है और सी बराबर माइनस बीस। ये वैल्यू आप पुट कर लीजिए। यहाँ पे आपका जो मान निकल के आ जाएगा माइनस थ्री प्लस माइनस तेरह बटे चार, ये मान निकल के आएगा। यहाँ से दो मान निकल के आ जाएंगे माइनस चार और पाँच बटे दो, माइनस चार पाँच बटे दो, जो कि पहला ऑप्शन दिया गया है। ठीक है, गुणा भाग थोड़ा बहुत आप लोग भी कीजिए। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है के के निम्नलिखित में से किस मान के लिए three x plus k plus three y बराबर एक, के एक्स प्लस सिक्स वाई बराबर चार एक अद्वितीय हल होगा। अद्वितीय हल का मतलब क्या होता है सभी लोग बताइए।
देखिए अद्वितीय हल में आपको क्या करना है, दो फार्मूले देंगे। अद्वितीय हल का मतलब होता है द्वितीय हल होगा A one upon A two upon नहीं होगा बरा, बराबर नहीं होगा B one upon B two के। तो ए वन ए टू, यहाँ पे ए वन आपका निकल के आ जाएगा क्या, यहाँ पे ए वन की वैल्यू आ जाएगी थ्री, बी वन की वैल्यू हो जाएगी थ्री प्लस के जो ये दिया गया है, और सी वन की वैल्यू हो जाएगी वन। इसी प्रकार यहाँ पे ए टू दूसरे समीकरण में देखिए, ए टू की वैल्यू आ जाएगी के, बी टू की वैल्यू आ जाएगी सिक्स और सी टू की वैल्यू हो जाएगी फोर। ये समीकरण में दिया गया, ये वैल्यू आपको निकाल लेना है। इसके बाद जो A one upon A two, अब देखिए यहाँ पे मान रखने के बाद हमारी वैल्यू क्या आती है, ये चीज़ हमें यहाँ पे नोट कर लेना है। तो यहाँ पे value A one upon A two मतलब थ्री अपान के आ जाएगा, बराबर बी वन की वैल्यू थ्री अपान के, थ्री प्लस के थी, और बी टू की वैल्यू यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स थी। अब यहाँ पे ध्यान देना आप सभी लोगों को, सभी को ध्यानपूर्वक समझना है। अब देखिए यहाँ पे तिर्यक गुणा कर लीजिए, छः त्रिक अठारह हो जाएगा, यहाँ से होगा थ्री के, के स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि K square plus three K minus अठारह बराबर जीरो हो जाएगा। यहाँ पे गुणनखंड निकाल लीजिए, गुणनखंड निकालेंगे के के तोड़ेंगे तो K plus three into minus six कर लीजिए, के प्लस थ्री बराबर जीरो। यहाँ पे अठारह को जानते हो क्या तोड़ेंगे आप लोग, थ्री के माइनस सिक्स के में तोड़ लेना, नहीं माइनस थ्री के प्लस सिक्स के आएगा, ऐसा होगा क्या। यहाँ पे माइनस कर लीजिए, के माइनस थ्री कर लीजिए और K plus six, K minus three, ठीक है। ये गुणनखंड जब आप निकाल लेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान देना है, क्योंकि गुणा जो माइनस में जोड़ प्लस में आना चाहिए, ये भी हमें ध्यान देना है, ठीक है। इसलिए हमने गुणनखंड को इस प्रकार से तोड़ा था, के प्लस थ्री करेंगे के स्क्वायर थ्री के आ जाएगा, माइनस सिक्स करेंगे के प्लस थ्री, अगर बराबर जीरो करते हैं तो यहाँ पे माइनस सिक्स के और छः त्रिक माइनस अठारह आ जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पे हमें यही गलती नहीं करना है, क्योंकि अगर माइनस करेंगे तो माइनस अठारह आ जाएगा, लेकिन माइनस सिक्स के का वो प्लस थ्री के करेंगे तो वैल्यू हमारी क्या आ गई माइनस थ्री की है, क्योंकि गुणनखंड ये सही नहीं होगा। तो गुणनखंड हमारा कौन सा सही होगा, जो हम बता रहे हैं के इंटू के माइनस थ्री वाला into plus six K minus three, बराबर जीरो। ये गुणनखंड हमारा सही, यानी के माइनस थ्री बराबर जीरो और के प्लस सिक्स बराबर जीरो, ये वैल्यू निकालना। के माइनस थ्री का मानेंगे यानी कि यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी, के बराबर एक तीन निकल के आ जाएगी, दूसरी आएगी के बराबर माइनस सिक्स, के बराबर थ्री, के बराबर माइनस सिक्स, ये हमारी वैल्यू निकल के आई। तो के बराबर थ्री, के बराबर माइनस सिक्स किस में दिया गया है, यानी थ्री और माइनस सिक्स को छोड़कर कोई भी मान जो है यहाँ पे आपका एक अद्वितीय हल हो जाएगा, ये दोनों को छोड़कर। अगला प्रश्न देखिए, त्रिभुज ए बी सी का अंतः केंद्र और कोण थर्टी है तो त्रिभुज बी ओ सी क्या होगा। त्रिभुज से प्रश्न आएगा। ये भी दोस्तों आपके एमपी पटवारी या कह सकते हैं कहीं ना कहीं पूछा गया था एग्जाम, मेरे को याद है क्वेश्चन जो है दोस्तों शायद किसी कांस्टेबल भर्ती में पूछा गया था। चलिए आइए सॉल्व कर लेते हैं। थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है लेकिन आसान है, चलिए देख लेते हैं। त्रिभुज बना लीजिए, एक त्रिभुज बनेगा, त्रिभुज बनेगा ऐसे, थोड़ा बाहर करें, त्रिभुज मिल जा रहा है आपका। त्रिभुज बनाने के लिए ट्रायंगल आपको ऐसे यूज करना है और ये ऐसे बनेगा और ये हो गया आपका बी सी और ये हो गया ओ, ओ बी सी, ये त्रिभुज है। आप त्रिभुज ओ बी सी में ध्यान रखिएगा। देखिए सभी लोग, त्रिभुज ओ बी सी में कोण बी प्लस कोण सी बराबर एक सौ अस्सी माइनस तीस, क्योंकि कोण ए का मान तीस दिया गया है, टोटल एक सौ अस्सी होता है। एक सौ अस्सी माइनस तीस करेंगे टोटल आ गया एक सौ पचास, यानी कोण बी और कोण सी का मान आ गया एक सौ पचास। पहला समीकरण डाल लीजिए। इसके बाद है कोण बी बाई टू प्लस कोण सी बाई टू कोण बी ओ सी बराबर एक सौ अस्सी अंश। कैसे? ये आपका जो कोण है, ट्रायंगल है, ये बी, ये सी, ये ओ, ठीक है, ये त्रिभुज है आपका, इसके अकॉर्डिंग ध्यान रखना। अब या यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आएगा कोण बी प्लस कोण सी प्लस दो गुणे कोण बी ओ सी बराबर तीन सौ साठ, पूरे त्रिभुज का निकल के आ गया, क्योंकि बी ओ सी एक ये हो जाएगा और एक ये निकल के आ जाएगा, तो दो त्रिभुज यहाँ पे कहला जाएंगे। तब आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे टू दो गुणे बी ओ सी, क्योंकि पूरे का निकाल ले रहे हैं, तीन सौ साठ का निकाल रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान रखिए, अब कोण बी और सी की वैल्यू एक सौ पचास आई थी पहली समीकरण में, ठीक है, तो यहाँ पे अब हमें मान रख, रख लेना है एक सौ पचास प्लस दो गुणे कोण बी ओ सी बराबर तीन सौ साठ।
तो दो गुणे कोण बी ओ सी बराबर तीन सौ साठ माइनस एक सौ पचास। तो कोण बी ओ सी की वैल्यू क्या आ गई, तीन सौ पचास में तीन सौ साठ में एक सौ पचास माइनस करेंगे आएगा दो सौ दस, दो सौ दस में दो, दो का भाग कर देंगे आएगा एक सौ पाँच। तो कोण बी ओ सी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, एक सौ पाँच आएगी। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न पूछा गया है एक कोण अपने संपूरक कोण के दोगुने से नब्बे कम है तो कोण का माप बताइए। अब ध्यान रखिएगा यहाँ पे सभी लोग, मान लीजिए कोण वह एक्स है, संपूरक कोण है मतलब एक सौ अस्सी माइनस एक्स हो जाएगा। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, दो गुंटू एक सौ अस्सी माइनस एक्स माइनस नब्बे, क्योंकि नब्बे से दो गुने से नब्बे कम है कह रहा है ना, तो दो का गुणा कर देंगे और माइनस नब्बे कर देंगे, बस ये आपका आंसर आ जाएगा। एक्स बराबर दो का गुणा एक सौ अस्सी से करेंगे तीन सौ साठ आ जाएगा, तीन सौ साठ माइनस दो एक्स माइनस नब्बे, तो x plus two x equal to तीन सौ साठ माइनस नब्बे। थ्री एक्स बराबर क्या आएगा, तीन सौ साठ में नब्बे को घटाएंगे दो आ जाएगा दो सौ सत्तर, तो एक्स बराबर आएगा दो सौ सत्तर बटे तीन, तीन को काट देंगे आपकी वैल्यू आ जाएगी नब्बे, यानी कि वह कोण का माप क्या हो जाएगा, नब्बे डिग्री हो जाएगा। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण का प्रश्न पूछा गया था कि सरल करना अच्छी बात है, यहीं पे आंसर कर लेते हैं। देखिए कैसे, कलम भी नहीं चलाना होगा, आंसर आ जाएगा। देखिए कैसे, तेरह का क्यूब है, ठीक है, तेरह का क्यूब तो क्यूब कट जाएगा और तेरह ये पूरा कट जाएगा वर्ग, बचेगा एक तेरह। ठीक है, दो तेरह हमने काट दिया। इसके बाद देखिए चार बा चार का क्यूब तीन है ऊपर, तो ऊपर यहाँ पे तीन है तो ये पूरा कट जाएगा। सात का क्यूब है, यहाँ सात का स्क्वायर है, ये कट जाएगा, केवल सात बचेगा, यानी बचा हमारा सात बटे तेरह। सात बटे तेरह देखिएगा सी ऑप्शन में दिया गया, जो कि आप लोगों को सही हो जाएगा। ठीक है, अगला जो प्रश्न यहाँ पे दिया गया ध्यानपूर्वक पेडागॉजी का प्रश्न, मैथ्स पेडागॉजी का प्रश्न पूछा गया था और प्रश्न पूछा गया था कि एनसीएफ के अनुसार गणित में सोचने और तर्क करने का एक विशेष तरीका शामिल होता है, तो दिए गए सिद्धांत के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत होगा। अब आप लोगों को गलत कथन बताना है। देखिए गतिविधियां और अभ्यास कक्षा के अनुसार होना चाहिए, ये बात सही है। पाठ्य पुस्तकों के अनुसार सामग्रियां प्रस्तुत करनी चाहिए, ये भी बात सही कह सकते हैं। अगला है छात्रों के संख्यात्मक प्रश्नों को हल करने के लिए सूत्र दें, तो ये एक ऐसा ये निगेटिव हो जाएगा।
वह विधि जिसके द्वारा यह सिखाया जाता हो। देखिए तीनों पॉजिटिव है, लेकिन यह ऑप्शन ही आपको लग रहा हो अलग कि छात्रों के संज्ञानात्मक प्रश्नों को हल करने के लिए सूत्र दे दिया जाए। और प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, एन सी एफ 2005 के अनुसार गणित में सोचने तर्क करने के लिए विशेष तरीका, सूत्र दे देंगे बच्चे को सोचने का तरीका नहीं होगा। ठीक है, तो ये कथन हमारा गलत होगा कि बच्चों को डायरेक्ट सूत्र दिया जाए, क्योंकि बच्चों का सूत्र दे देंगे बता देंगे तो उसको क्या है, बच्चों को सोचने का टाइम ही नहीं मिल पाएगा। अगला प्रश्न देखिए, रोमन अंक का उपयोग और आमतौर पर हिंदू अरबी अंकों जैसे संख्याओं को लेखन में क्यों नहीं किया जाता है? क्यों नहीं किया जाता है? देखिए रोमन अंक को याद करना मुश्किल है, रोमन अंक का उपयोग करके संख्याओं को बनाना एक जटिल कार्य है, बच्चे अंग्रेजी वर्णमाला और रोमन अंकों में भ्रमित हो जाते हैं। लेकिन इसलिए है क्योंकि रोमन अंक स्थानीय मान का नियोजक नहीं करता, इसलिए इन अंकों का उपयोग करके गणना करना मुश्किल हो जाता है। क्यों मुश्किल होता है? क्योंकि रोमन अंक का स्थानीय मान का नियोजन नहीं हो रहा, इसलिए रोमन अंक का उपयोग आमतौर पर हिंदू अरबी अंकों जैसे संख्याओं में लेखन में इसलिए नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों कि तीन वर्ष नौ महीने को एक वर्ष तीन महीने का अनुपात बताइए। अब देखिए वर्ष और महीने हैं, ये तो वर्षों में कन्वर्ट करें या महीने में कन्वर्ट कर लें, महीने में कन्वर्ट कर लेंगे और आसान होगा। यानी बारह गुणे तीन धन नौ, ये महीने में कन्वर्ट हो गया, अनुपाते बारह धन तीन, ये महीना हो गया। तो बारह तीन छत्तीस नौ कितना हो गया, छत्तीस धन नौ अनुपाते बारह तीन पंद्रह हो गया, नौ छः पंद्रह नहीं पैंतालीस अनुपाते पंद्रह, तो पंद्रह कम पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन अनुपाते एक आ जाएगा। तीन अनुपाते आपके ऑप्शन में थर्ड ऑप्शन में दिया गया था जो कि सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं पी के मान की। पी का वह मान ज्ञात कीजिए जो आपकी वैल्यू दी गई x plus c, x plus p और x square plus p x plus three minus p. तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, पी का वैल्यू निकाल लेना है। तो ऑलरेडी एक्स बराबर एक्स प्लस पी बराबर जीरो कर लिए तो एक्स बराबर आ जाएगी यहाँ पे माइनस पी इससे, तो एक्स की वैल्यू हमारी निकल आ गई और इस वैल्यू को इस समीकरण में रख दीजिए, एक्स स्क्वायर यानी माइनस पी का स्क्वायर कर दीजिए तो ये प्लस हो जाएगा already, plus three minus p equal to zero. P square बराबर क्या आ जाएगा हमारा थ्री माइनस पी।
भाई ये तो हमें ध्यान देना, अब ध्यान क्या देना है, क्या गलतियाँ हो जाती हैं। देखिए यही आप लोग एग्जाम में करते हैं, गलती क्या होती है, चलिए गलती बताते हैं आप सभी। एक्स मा एक्स बराबर माइनस पी आपकी वैल्यू आई। अब आप लोग गलती क्या करते हैं ध्यानपूर्वक समझिए। आपकी वैल्यू दी गई x square p x plus three minus p दी गई, इसमें एक्स की वैल्यू हमें रखना है, तो पहला हमारा पी स्क्वायर आ गया, इसके बाद पी एक्स दिया गया है, तो पी एक्स पी का गुणा पी से होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस पी स्क्वायर आएगा, प्लस थ्री माइनस पी बराबर जीरो। ये आप लोग ध्यान नहीं करते, यहाँ से प्लस माइनस प्लस माइनस कट जाएगा, थ्री माइनस पी बराबर जीरो हो जाएगा, तो थ्री माइनस पी बराबर जीरो हो गया, यानी कि पी बराबर वैल्यू हो जाएगी थ्री, जो कि ऑप्शन में दिया गया है थर्ड वाले ऑप्शन। पी की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे थ्री हो जाएगी। ठीक है, ये आपका सही चीज़ें हो गई। अगला प्रश्न देखिए, विशिष्ट अधिगम और निर्देशात्मक कठिनाइयों का पता लगाने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? इसका मुख्य उद्देश्य होता है प्रज्ञान। इसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन गणितीय शिक्षण में दृश्य श्रव्य सहायता नहीं है? देखिए ब्लैक बोर्ड जो होता है या दृश्य सहायता होता है, फिल्म पट्टी हो गई, मॉडल हो गया, लेकिन रेडियो जो होता है दृश्य नहीं होता है, क्योंकि रेडियो केवल सुना ही सक-, सकता है, ये केवल श्रव्य कहलाएगा, ना कि द्र-, ना कि दृश्य। तो श्रव्य दृश्य में रेडियो आपका शामिल नहीं होता है। अगला प्रश्न देखिएगा, पूछताछ का उद्देश्य क्या होता है? जब कोई शिक्षक आपसे पूछते हैं या आप लोग जब बच्चों से पूछते हैं, इसका उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य होता है दिए गए सभी विकल्प होंगे, क्योंकि विद्यार्थियों को इसको प्रेरित करना होता है, रुचि और जिज्ञासा पैदा करना होता है, पिछले ज्ञान का परीक्षण करना भी होता है, तो तीनों चीज़ें आपकी सही हो जाती हैं, इसीलिए उपरोक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, छात्र अक्सर जो है दशमलव संख्याओं की तुलना करने में गलती कर देते हैं। कैसे कर देते हैं? मान लीजिए उदाहरण के लिए कि जीरो पॉइंट फाइव जीरो बड़ा है जीरो दशमलव पाँच से, इस त्रुटि का सबसे संभावित कारण क्या होगा? दोनों चीज़ें सेम हैं, क्योंकि दशमलव के बाद कोई अंक के बाद जीरो आता है तो उसकी वैल्यू नहीं होती है। आप जीरो दशमलव पाँच के बाद कितना भी जीरो लगा लीजिए वह जीरो दशमलव पाँच ही कहलाएगा। दोनों चीज़ें सेम है, लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है, बड़ा। ये त्रुटि जो होती है, ये त्रुटि जो होती है इसलिए होती है क्योंकि दशमलव क्रम में शून्य के महत्व के बारे में गलत धारणा होती है, और शून्य के महत्व अगर दशमलव में जो समझ जाता है वो गलती नहीं कर सकता है। अगला प्रश्न देखिए, अब दिए गए समीकरण में सही बनाने के किन दो संख्या को आपस में बदल देना है। चार छंग चौबीस माइनस दो प्लस तीन। अब देखिए सोलह लाना है यहाँ पे, यहाँ पे हमारा सोलह यानी कि छः को अगर गुणा को कम कर दिया जाए, और भाग को बढ़ा दें तो संख्या कम हो सकती है। क्या हम चार गुणे यहाँ पे छः और तीन जो दिया गया ये सही होगा। छः और तीन के अंकों को क्या है आपस में बदल दिया जाए, यानी चार गुणे यहाँ पे तीन कर दिया जाए, माइनस आठ भागे चार प्लस छः कर दिया जाए, तो चार तीन आ जाएगा बारह, फिर माइनस चार दो आ जाएगा, प्लस छः आ जाएगा, तो बारह छः अठारह में दो जाएगा सोलह आ जाएगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं अगर छः और तीन को आपस में परिवर्तित कर देते हैं तो आपकी वैल्यू यहाँ पे सही आ जाएगी। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। विचारों को एक साथ मिलाकर एक नया संपूर्ण बनाना क्या कहलाता है? उसी को ही संश्लेषण कहा जाता है, सिंथेसिस की बात करी जाती है। अगला प्रश्न देखिए, ह्यूरिस्टिक विधि के फ़ायदों में से क्या होता है? ह्यूरिस्टिक विधि में फ़ायदा ये होता है कि यह छात्र को एक अन्वेषक के स्थान पर रखता है, अन्वेषक मतलब खोज के रूप में रखता है, जो कि अच्छी बात यहाँ पे कह सकते हैं। अगला, विज्ञान और पर्यावरण के लिए उनतालीसवीं जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय प्रदर्शनी की थीम बच्चों के लिए शिक्षा 2012 है। क्या क्या थी? विज्ञान, समाज और वातावरण। अगला प्रश्न यहाँ पे ये पूछा गया कि माप के किस पैमाने को इक्लूनेट स्केल के नाम से भी जाना जाता है? अंतराल स्केल, जो अंतराल स्केल होता है इसको इक्नू या इक्लूनेट स्केल के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न यहाँ पे पूछा गया था कि परियोजना की रिकॉर्डिंग का अर्थ क्या होता है? जब कोई परियोजना होती है इसकी रिकॉर्डिंग का अर्थ क्या होता है? परियोजना की रिकॉर्डिंग का अर्थ इसलिए होता है, सही होता है, क्योंकि बच्चे परियोजना कार्य का पूरा रिकॉर्ड रखते हैं और परियोजना को रिकॉर्ड करते समय कुछ बिंदुओं जैसे परियोजना की योजना कैसे बनाई गई, या कह सकते हैं कि क्या चर्चा की गई, कर्तव्यों को कैसे सौंपा गया और इसका मूल्यांकन कैसे दिया गया आदि को ध्यान में रखा जाना चाहिए। इसलिए परियोजना कार्य का रिकॉर्ड बच्चों को ध्यानपूर्वक वो रिकॉर्ड रखते हैं अपने पास। शिक्षण के मूल्यांकन चरण का उद्देश्य क्या होता है? तो शिक्षण के मूल्यांकन को चरण, देखिए मूल्यांकन करने का भी एक चरण होता है, प्रक्रिया होती है, सीढ़ी होती है। ये क्यों होती है, इसका उद्देश्य क्यों होता है? इसका उद्देश्य यही होता है कि यह जानने के लिए कि किस हद तक उद्देश्य की प्राप्ति बच्चा कर सकता है या कर चुका है। शिक्षक की कमी भी जानना होता है, रणनीति की प्रभावशीलता को भी जानना होता है। तो ये सभी चीज़ें जानना होगा। ये शिक्षण के मूल्यांकन चरण का उद्देश्य ही होता है। और मैथ्स का अंतिम प्रश्न है कि किसी परीक्षा में ए को बी की अपेक्षा दस प्रतिशत कम अंक मिले, बी को सी की अपेक्षा पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक मिले, सी को डी की अपेक्षा बीस प्रतिशत कम अंक मिले। यदि ए को 500 में से 270 अंक मिले तो बताइए डी को कितने अंक मिले, यानी टोटल 500 अंक।
पाँच सौ में दो सौ सत्तर मिल जाते हैं। तो यहाँ पे हमें समझना ये है, चलिए आइए सॉल्व कर लेते हैं पहले। देखिए मान लेते हैं कि डी को अंक प्राप्त हुए सौ, माना कि डी को सौ अंक प्राप्त होते हैं, तो सी को प्राप्त होने वाला कितना है? सी को प्राप्त होने वाला अंक सौ माइनस सौ गुणे बीस बटे सौ, तो सौ माइनस बीस इजकल टू अस्सी, सी को प्राप्त होने वाला अस्सी हो जाएगा। इसी प्रकार बी को प्राप्त होने वाला अस्सी प्लस अस्सी गुणे पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक मिलते हैं तो प्रतिशत में है तो पच्चीस बटे सौ कर देंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारी वैल्यू क्या निकल जाएगी, अस्सी प्लस तीस, ये बीस निकल के आएगा, बीस आएगा, फिर पच्चीस चौको सौ, चार बीस निकल के आएगा, तो अस्सी प्लस बीस हंड्रेड, तो बी के लिए कितना हो जाएगा, सौ अंक, सौ नंबर, सौ अंक हो जाएंगे। इसी प्रकार ए के लिए हो जाएगा सौ माइनस सौ गुणे दस बटे सौ। दस बटे सौ क्यों कर रहे हैं, क्योंकि दस प्रतिशत कम अंक मिल रहे हैं, ये ध्यान रखने। तो दस माइनस सौ माइनस दस करेंगे तो नब्बे प्राप्त हो जाएगा। तो ए जो है अगर दो सौ सत्तर अंक प्राप्त करता है, हमारा आ रहा नब्बे, यानी नब्बे अनुपात दो सौ सत्तर, यानी कि एक अनुपात तीन आता है, एक अनुपात तीन आ रहा है। तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीन गुणे सौ कर दीजिए, तीन सौ अंक हो जाएंगे। और प्रतिशत में निकालना है तो प्रतिशत में भी निकाल लेकिन डी अगर मान लेते हैं सौ है तो तीन गुणे सौ कर लेंगे तो इसकी वैल्यू निकल के आ जाएगी थ्री हंड्रेड। इसको प्रतिशत में निकालना है तो डी द्वारा प्रतिशत हमारा क्या आ जाएगा, तीन सौ बटे पाँच सौ गुणे सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गया, तीन सौ को पाँच से डिवाइड करेंगे सिक्सटी परसेंट आ जाएगा। तो डी को हिस्सा कितना आ जाएगा, सिक्सटी परसेंट, यानी डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये रहे आपके हिंदी और मैथ्स के। अब आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की, जो ई वी एस के प्रश्न पूछे गए थे। ये भी काफ़ी टफ आपके प्रश्न पूछे गए थे। सारे प्रश्न करेंगे, सारे प्रश्न आपके इस बार के एग्जाम में काम, काम आने वाले हैं। तो ध्यानपूर्वक प्रत्येक प्रश्न को देखना है, समझना है, लिखना है, नोट करना है, सेव करते जाना है। वीडियो भी आप लोग सेव कर सकते हैं, बच्चों को शेयर कर सकते हैं, अपने जो भी और प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको भी आप लोग शेयर कर सकते हैं। प्रश्न रहेगा ई वी एस से संबंधित प्रश्न है जो आपके एग्जाम में पूछा गया था। प्रश्न था कि भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ने हाल ही में किस शहर में प्लास्टिक कचरे को डीजल में बदलने के लिए एक संयंत्र स्थापित किया।
और वह पेट्रोलियम संस्थान दोस्तों और कोई नहीं है, आपके सूरत की ना बात करें कि हम देहरादून की बात करें। जी हाँ दोस्तों, भारतीय पेट्रोलियम संस्थान ने हाल ही में देहरादून में प्लास्टिक कचरे को डीजल में बदलने के लिए एक संयंत्र स्थापित किया। कहाँ पे? देहरादून में। ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, एक शिक्षक अगर अपने छात्रों को पेड़ों के संरक्षण के प्रति संवेदनशील बनाना चाहता है तो निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त रणनीति कौन सी हो? सभी को ऐसे कार्य करना है तो बच्चे को एक पौधे को अपनाना और पोषित करने में मदद करना, ये हो जाएगा। और हाल ही में सभी लोग जानते हैं कि एक पेड़ माँ के नाम पर जो है हमारी योजनाएँ चल रही हैं सभी लोग मध्य प्रदेश में, कि सभी को अपने माँ के नाम पे एक पेड़ लगाना है। अगला प्रश्न है, घरेलू पशुएँ मवेशी में इष्टतम उत्पादन के लिए खाली स्थान और खाली स्थान को उनके समग्र विकास और प्रदर्शन के लिए आश्रय में आवश्यक है। ये आपके ऑप्शंस है। देखिए, घरेलू पशु मवेशी में इष्टतम उत्पादन के लिए स्थान और चारा और पानी को उनके समग्र विकास और प्रदर्शन के लिए आश्रय में आवश्यक होता है। अब देखिए, घरेलू पशु मवेशी के लिए क्या क्या चीज़ें होंगी भाई? स्थान, चारा, पानी, तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। बस बहुत ही सिंपल सा प्रश्न पूछा गया था, ये काफ़ी टफ नहीं कह सकते थे जो कह रहे थे कि वर्ग तीन में काफ़ी टफ लेवल में प्रश्न पूछा गया था। अगला कि आवास का प्रकार जो समशीतोष्ण क्षेत्रों के लिए सबसे उपयुक्त है, क्योंकि ये जानवरों को भारी हिमपात, बारिश और तेज हवाओं से बचाता है। इस प्रकार के आवास को क्या कहा जाएगा? देखिए, ऐसे आवास जिसमें पहली बात यहाँ पे आंसर की लोगे जो सम शीतोष्ण क्षेत्रों के लिए उपयुक्त होता है और हिमपात, बारिश, हवाओं से भी बचाता हो, वो हमारा कहला जाता है पारंपरिक आवास प्रणाली। क्या हो जाएगा? पारंपरिक आवास प्रणाली हो जाएगी। अगला प्रश्न पूछा गया था कि आवास व्यवस्था में उस प्रकार का नाम बताइए जिसमें जानवरों को विपरीत दिशा में शेड में बांधा, शेड में बांधा जाता हो। विपरीत दिशा में शेड की सफाई और गायों का दूध दोहना आसान है और पशु से पशु में रोग संचरण की संभावना भी कम होती है, यानी पशुओं से पशुओं का रोग जो है संचरण कम संभावना होती। ये क्या हो जाएगी? ये आवास की पूंछ से पूंछ प्रणाली कहलाएगी। आवासों की भी प्रणाली होती है, पूंछ से पूंछ प्रणाली हो जाएगी। अगला बाल हत्या एवं स्व स्वजाति भक्ष भक्षपावाद इनमें से यह किसे दर्शाता है? तो बाल साहित्य जो स्वजाति भच बचपावाद जो होता है यह हमें किसे सांस्कृतिक सापेक्षता को दर्शाता है। यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद आइए प्रश्न की बात करेंगे, कन्या भ्रूण हत्या को सरकार ने किस वर्ष अधिनियम बनाकर प्रतिबंधित किया है? तो कन्या जब भी भ्रूण हत्या की बात की जाती है तो सभी लोग जानते हैं वह सन हमारा 2008 याद आता है। सभी लोग बताइए।
चलिए आप सभी लोग कमेंट कर चुके हैं। चलिए आइए प्रश्न की बात करेंगे, अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दोस्तों पूछा गया था नमक का सूत्र, जो कि बहुत ही ए, सोडियम क्लोराइड होता है, N A C L formula, और C six H twelve A six S C six किसका होता है? शर्करा का होता है, सिरका। अगला, विटामिन ए की खोज किस सन में हुई थी? सभी लोग बताइए। यह प्रश्न पूछा गया है विटामिन ए की खोज किस सन में, ये नहीं पूछा गया किसने की, कब की गई थी। तो विटामिन ए की खोज 1913 में की गई थी। किसने की थी ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है। अब आइए जानते हैं कि आप नॉलेज रखते हैं कि नहीं रखते हैं, कितने लोग नॉलेज रख पा रहे हैं। विटामिन ए की खोज किसने की, विटामिन ए का रासायनिक नाम, ये चीज़ें आपको बताना है। कुछ एडिशनल चीज़ें हैं जो आप लोगों, क्योंकि स्वयं सर्च करेंगे हो सकता है इससे रिलेटेड और भी आप क्वेश्चंस पढ़ लेंगे, मुझे पता है, इसलिए हम आपको ये चीज़ें करने को देते हैं। अगला है विश्व अंतरिक्ष अंतरिक्ष सप्ताह किस वर्ष मनाया जाता है? विश्व अंतरिक्ष सप्ताह तो नाइनटीन नाइन नाइन, उन्नीस सौ निन्यानवे में विश्व अंतरिक्ष सप्ताह वर्ष मनाया जाता। हो सकता है आप में से किसी का डेट ऑफ बर्थ हो सकता है, तो याद रखिएगा आपके डेट ऑफ बर्थ के दिन ही मनाया जाता है। किस भारतीय वैज्ञानिक को वायुगतिकी और एरोस्पेस डिजाइन के विशेषज्ञ के रूप में जाना जाता है? और वह दोस्तों है तमकर शिवरमैया प्रहलाद। जी हाँ दोस्तों, सीतारमैया, तुमकर सीतारमैया प्रहलाद, इनको जो है ऐसे भारतीय वैज्ञानिक है जिनको वायुगतिकी और एरोस्पेस डिजाइन के विशेषज्ञ के रूप में से जाना जाता है, तुमकर सीतारमैया प्रहलाद। अगला प्रश्न पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन जो है विश्व का पहला लकड़ी का उपग्रह है? लकड़ी का उपग्रह ध्यान रखिएगा। और भाई दोस्तों वुडसैट, वीसा वुडसैट विश्व का पहला लकड़ी उपग्रह, ये कठिन प्रश्न कह सकते हैं। अगला है हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा चंद्रमा है। हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा चंद्रमा कौन है? वह है दोस्तों गैनीमेड। कौन सा है? चंद्रमा मतलब उपग्रह बताना, हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह। अगला है अग्नि फाइव किस प्रकार की मिसाइल है? तो अग्नि फाइव आपके लंबी दूरी की सतह से सतह पर मार करने वाली एक बैलिस्टिक मिसाइल है। अगला प्रश्न पूछा गया था साथियों के निम्नलिखित में से कौन सा मिशन अंतरिक्ष स्टेशन के लिए पहला निजी अंतरिक्ष यात्री मिशन है? तो वह दोस्तों था आपका एक्सियोम वन। अगला प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था कि भविष्य के, भविष्य में संभावित टक्कर के लिए कौन सी आकाशगंगा मिल्की वे आकाशगंगा की ओर बढ़ रही है, और वह कहलाती है दोस्तों एंड्रोमेडा आकाशगंगा। गैलेक्सी की बात हो रही है। अगला प्रश्न है, दुनिया में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक होने के साथ साथ उपभोक्ता भी है, और वह दोस्तों भारत। भारत दुनिया में दालों का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता भी है, यानी खाने वाले भी हैं, पैदा भी होता है और यहाँ खाने वाले भी ज़्यादा हैं क्योंकि जनसंख्या भी ज़्यादा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस व्यक्ति के जन्मदिन को युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो सभी लोग जानते हैं स्वामी विवेकानंद। जब भी युवाओं की बात की जाएगी, युवा शब्द आएगा तो स्वामी विवेकानंद से जुड़ा रहेगा, ये चीज़ें तो नॉर्मल सी बात है। अगला, एशियाई खेलों की मेज़बानी करने वाला पहला देश, और वह दोस्तों इंडिया अर्थात भारत। इसके बाद अगला प्रश्न क्या पूछा गया था? अगला प्रश्न पूछा गया था कि प्रथम तह शतरंज का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो प्रथम तह जो है शतरंज के आविष्कार जो है किसके द्वारा किया गया है? पुजारी के द्वारा। एक पुजारी थे जो प्रथमतः जो है शतरंज का आविष्कार किया गया। अगला प्रश्न है, अवलोकन विधि के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सबसे उपयुक्त होगा? देखिए अवलोकन विधि, अवलोकन विधि का अर्थ होता है कि छात्र जो है अवलोकन करते हैं और स्थायी और सच्चा ज्ञान प्राप्त करते हैं। बिल्कुल सही बात है। अवलोकन का मतलब ही होता है कि बच्चे अच्छे तरीके से समझ पाएँ, सब चीज़ें पॉसिबल हो पाएँ। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी पाठ्य योजना जो है पारंपरिक विधियाँ हैं? अब पाठ्य योजना की पारंपरिक विधियाँ आपको शेयर करना और बताना है। देखिए पाठ्य योजना की पारंपरिक विधियाँ अगर पूछी जा रही हैं तो आपकी ह्यूरिस्टिक दृष्टिकोण, सॉरी यहाँ पे क्या दिया गया है, हर्बार्टियन दृष्टिकोण, मूल्यांकन दृष्टिकोण, परियोजना दृष्टिकोण, ये तीनों जो आपके विधियाँ हैं यह पाठ्य योजना की पारंपरिक विधियाँ हैं, तीनों हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था कि पर्यावरण विज्ञान के शिक्षण में स्रोतों का उपयोग निम्नलिखित की भावना पैदा करता है। जो पर्यावरण विज्ञान के शिक्षण में जो स्रोत होते हैं, स्रोतों का जब उपयोग होता है, ये दोस्तों जीवंतता और वास्तविकता की भावना पैदा करता है। <clears throat> First option is the right answer. अगला प्रश्न आपके एग्जाम में क्या पूछा गया था कि निम्नलिखित में से क्या परिचर्चा में संसाधन का कार्य नहीं है? निम्नलिखित में से परिचर्चा में संसाधन का क्या कार्य नहीं, मतलब ये जानना भी जरूरी कि संसाधन का क्या कार्य है। संसाधन का कार्य होता है समूहों के सलाहकार के रूप में कार्य करना और उसमें मदद करना। क्यों कैसे प्रश्न पूछे और शंक विश्व उत्तरों के लिए छात्रों को विस्तृत करने के लिए कहें। लेकिन दोस्तों समूह से केवल एक नेता का चयन करना, ये दोस्तों परिचर्चा का संसाधन नहीं हो। जब एक नेता का चयन करना है समूह में तो फिर परिचर्चा ना होगी वहाँ पे।
फिर वह इलेक्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रदर्शन पद्धति का दोष है? देखिए, प्रदर्शन पद्धति का दोष जो होता है कि शिक्षार्थियों में प्रदर्शन में प्रयुक्त उपकरणों को संभालने की अनुमति नहीं दी जाती, यह सबसे बड़ा दोष है। जबकि प्रदर्शन पद्धति में विद्यार्थी बालक बालिकाओं को ही प्रदर्शन में जो उपयुक्त होते हैं प्रकरण, उनको जो है संभालने की अनुमति देनी चाहिए थी। ये एक निगेटिव पक्ष है। अगला है दिया गया कि Hyogo framework for action H F A के बीच आपदा जोखिम कम करने के प्रयासों के लिए वैज्ञानिक खाका था। कौन था वैज्ञानिक खाका? और वह कहलाता है सन 2005 से 2015। जी हाँ दोस्तों, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच से 15 एक ऐसा आपदा जोखिम करने का प्रयास वैश्विक खाका था जो ह्योगो फ्रेमवर्क फॉर एक्शन। ये कह सकते हैं प्रश्न भी नया था, टफ क्वेश्चन कह सकते हैं। अगला प्रश्न है, किसमें शिक्षक संसाधनों को सुझाव दे सकते हैं और शिक्षार्थी सूचना संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करके घर में सीख सकते हैं, और वह कहलाता है पलटी कक्षा, जिसे हम फ्लिप्ड क्लासरूम बोलते हैं। तो पलटी कक्षा में शिक्षक जो होते हैं वह संसाधनों का सुझाव दे सकते हैं और बालक बालिकाओं बच्चों के शिक्षार्थियों को सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करके घर में भी सीख सकते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे पूछा गया था साथियों कि एक शिक्षक स्कूल गलियारे से गुजरते समय बच्चों के एक समूह को कक्षा छोड़ते हुए देखते हैं, वे उन्हें डांटते हैं और क्लास में जाने के लिए कहते हैं। अगले दिन जो है शिक्षक ये सुनिश्चित करने के लिए कि उसी स्थान पर कई बार जाते हैं, समूह में फिर से कक्षाओं को छोड़ रहा है या नहीं, निम्नलिखित में से कौन सा आकलन उपकरण शिक्षक नियोजित कर रहा है? उद्देश्यपूर्ण अवलोकन या आकस्मिक अवलोकन हो जाएगा। तो इसमें से देखिए अगर हम बात करें तो इसमें से ना तो उद्देश्य अवलोकन इसमें हो रहा है, ना ही आकस्मिक अवलोकन हो रहा है, दोनों नहीं हो रहे हैं इसमें। अगले बात कर, अगले प्रश्न की बात करें, निम्नलिखित में से कौन एक दृश्य टी एल एम अध्यापन सामग्री नहीं है? देखिए टी एल एम अगर बात करते हैं तो पत्रिका है, केस स्टडी है, पूरक किताबें हैं, लेकिन अगर टी एल एम की बात की जाए तो रेडियो प्रसारण आपका टी एल एम नहीं है। रेडियो प्रसारण मतलब ब्रॉडकास्ट। अगला प्रश्न, किसी वस्तु या घटना में के किसी भी पहलू का उसका मात्रात्मक जो विवरण होता है वह माप कहलाता है। किसी वस्तु घटना के किसी भी पहलू का माप जो होता है उसका मात्रात्मक विवरण होता है। ठीक है, अब चलिए बात करेंगे लैंग्वेज सेकंड नहीं करेंगे, अब यहाँ पे हम सी डी पी के प्रश्न कुछ कर लेते हैं क्योंकि सी डी के प्रश्न इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद हम लैंग्वेज टू की बात करेंगे।
चलिए सभी लोग तैयार हो जाइए सीडीपी के प्रश्नों के लिए। सीडीपी यानी बाल विकास। बाल विकास में क्या पूछा गया था? बाल विकास शिक्षा शास्त्र के प्रश्न में चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के कंसेप्ट से क्या पूछा गया था कि शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण का क्या अर्थ होता है। तो शिक्षण के, शिक्षा के संदर्भ में समाजीकरण का अर्थ ही होता है सामाजिक वातावरण को समायोजन करना। इसके बाद बाल विकास में प्रश्न पूछा गया था कि समुदाय सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह है जो सामाजिक जीवन के सभी पहलुओं को, चलिए तो यहाँ पे समुदाय सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह है जो सामाजिक जीवन के सभी पहलुओं को अपना सकता है। ये परिभाषा किसने दी है? तो ये परिभाषा डेविस ने दी है। इसके साथ ही इसके साथ ही हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। आइए बात कर लेते हैं। और अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि निम्नलिखित में से वह कौन मानदंड है जिस प्रश्न पत्र बनाने के बाद विचार नहीं किया जाना चाहिए। नहीं, एक बार प्रश्न पत्र आपने बना लिया उस पर विचार नहीं करेंगे, ये मानदंड कौन सा है? और वह मानदंड है प्रश्न ना तो ज़्यादा कठिन हो ना ही ज़्यादा आसान हो। अगर ऐसे प्रश्न बनाए जाएंगे तो इसमें आपको दोबारा जो है विचार नहीं करना पड़ेगा। यह मानदंड बनाना चाहिए, न ज़्यादा कठिन न ज़्यादा सरल न इजली बनाना चाहिए। अगला है एकाधिक शैक्षणिक तकनीकें, मिश्रित शिक्षण सामग्री, बहुमूल्यांकन तकनीकी, समा, सामग्री की जटिलता और प्रकृति में भिन्नता निम्नलिखित में से किसके साथ जुड़ी हुई होती है? तो ये दोस्तों पृथक्कृत दिशा निर्देश के साथ जुड़ी हुई होती है, क्योंकि यहाँ पे एकाधिक शैक्षणिक तकनीक की भी बात हुई है, मिश्रित शिक्षण सामग्री की बात हुई है, बहुमूल्यांकन तकनीकी की बात हुई है, सामग्री की जटिलता की बात हुई, इसलिए यहाँ पे आपका पृथक्कृत दिशा निर्देश सीधा राइट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर पूछा गया था प्रश्न दोस्तों यह है कि ग्रेड अंकों से भिन्न अंक कैसे होते हैं। यह जो प्रश्न है निम्नलिखित में से किस वर्ग के प्रश्नों से संबंधित है। देखिए ग्रेड अंक कैसे भिन्न होते हैं, ये हो जाएगा विश्लेषणात्मक। इसके बाद अगला जो प्रश्न पूछा गया था बाल विकास सीडीपी में कि व्यक्तिगत अंतर के कारण छात्र अध्ययन की आदतों के मामले में अलग होते हैं। क्या अलग होते हैं? जैसे इसलिए अलग होते हैं क्योंकि वे विभिन्न विषयों के बारे में अपनी रुचि दृष्टिकोण मामले में अलग होते हैं। वे विभिन्न चीज़ों के अध्ययन के बारे में अपने दृष्टिकोण, विश्वास और राय भी अलग होते हैं। और इसके साथ साथ साथियों वे अलग अलग चीज़ों का अध्ययन करके अपने दृष्टिकोण और उद्देश्यों में भी अलग होते हैं। तो ये तीनों बातें सही होंगी। व्यक्तिगत अंतर के कारण छात्र अध्ययन की आदतों के मामले में अलग होते हैं, ये तीनों रीजन हो जाएंगे। तो यहाँ पे ईएसबी ने क्या सही माना है, जो दिए गए सभी विकल्प हैं। अब चाइल्ड डेवलपमेंट से अगला प्रश्न यहाँ पे बाल विकास से क्या प्रश्न पूछा गया था कि वैलेंटाइन के अनुसार शब्द आम तौर पर उन बच्चों का वर्णन करने के लिए प्रयोग किया जाता है जिनका व्यवहार या व्यक्तिगत किसी चीज़ के गंभीर रूप में असामान्य होता है। तो ये हमारा कहलाएगा समस्या से ग्रस्त बच्चे, प्रॉब्लम चिल्ड्रंस की बात करेंगे।
अगला प्रश्न बाल विकास से पूछा गया था दोस्तों कि बाहरी समस्याएं विघटनकारी व्यवहार है जो अक्सर दूसरों के लिए परेशानी का कारण बनते हैं, ये क्या कहलाएंगे? तो ये दोस्तों आपके पहला तो अग्रसेन, इसके बाद अतिसक्रियता, आवेगशीलता, लापरवाही, ये चारों हो जाएंगे। यानी कि पहला ऑप्शन दिया गया है सही हो जाएगा। ये चारों ऐसी बाहरी समस्याएं विघटनकारी व्यवहार है जो अक्सर दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाता है। इसके बाद बाल विकास में क्या प्रश्न पूछा गया था चाइल्ड डेवलपमेंट में कि टाइफाइड के टीके का प्रथम कोर्स किसके दौरान हुआ। कई बार हम क्लास में बताए गए आपको, ठीक है, कितने डोज जो है दौरान दिया जाता है, महीने पूछा गया है। तो देखिए टाइफाइड टीके का जो प्रथम डोज है लगभग जो है फाइव ईयर्स, अर्थात दोस्तों पाँच वर्ष के दौरान में दिया जाता है। तो टाइफाइड टीके का खोज किसने किया है ये आपको कमेंट करके बताना है, क्योंकि आने वाले एग्जाम में ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके बाद बाल विकास का अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया कि जब एक शिक्षक समय सही उत्तरों की संख्या आदि जैसे कुछ मानदंडों के आधार पर सही उत्तरों के लिए शिक्षार्थी की प्रशंसा करते हैं तो यह एक उदाहरण बन जाता है। देखिए कब कोई भी शिक्षक जब समय सही उत्तरों की संख्या आदि जैसे कुछ मानदंडों के आधार पर सही उत्तरों के लिए शिक्षार्थी की प्रशंसा करते हैं तो यह हमारा अंतरायिक सुदृढ़ीकरण अर्थात इंटरमिटेंट रेफरेंस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इंटरमिटेंट रिफोर्समेंट की बात करेंगे, अंतरायिक सुदृढ़ीकरण की बात की जाएगी। अगला प्रश्न चाइल्ड डेवलपमेंट यानी बाल विकास से प्रश्न पूछा गया था कि प्र, प्रजातियों में अनौपचारिक रूप से पाई जाने वाली प्रतिक्रियाएं निम्नलिखित में से किसे कहते हैं? और वह कहलाती जातिवृत्तीय कार्य। क्या हो जाएगा दोस्तों? जातिवृत्तीय कार्य इज द राइट आंसर. अगला प्रश्न यहाँ पे जो पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन जो है छात्रों के लिए अधिगम का एक नकारात्मक शिक्षक संबंधी कारक होगा? नकारात्मक, तो वह कहलाएगा पारंपरिक और नीरस शिक्षण शैली, ये नकारात्मक कहलाएगा। बाकी घर में खराब स्वच्छता बनाए रखना, लड़कियों के खिलाफ सामाजिक भेदभाव, ये भी नकारात्मक शिक्षक संबंधी कारक आएगा, लेकिन उतना नहीं है जितना पारंपरिक और नीरस शिक्षण शैली हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि व्यवहार का विकास किससे होता है? तो व्यवहार का विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। अगला प्रश्न साथियों बाल विकास से पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा जो है वस्तु स्थायित्व की अवधारणा की विशेषता नहीं है। देखिए पदार्थ वस्तु स्थायित्व अवधारणा की विशेषता है, स्थान घेरना होता है लेकिन निराकार नहीं होता है। इसके साथ स्थायी भी होता है लेकिन निराकार जो होता है वस्तु स्थायित्व की अवधारणा नहीं होती है। अगला प्रश्न दोस्तों बाल विकास से पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया जो है गैर हाजिरी की श्रेणी में नहीं होगी।
पहला है, बच्चा कभी विद्यालय नहीं जाता लेकिन चुपके से किसी जगह पर ताश खेलने जाता है। एक बच्चा जो विद्यालय जाता है लेकिन कक्षा में नहीं जाता है। अब एक गैर हाजिरी या टुअंसी की श्रेणी में कौन सा नहीं होगा, यह हमें बताना है। तो यहाँ पे देखा जाए तो दोनों होंगे गैर हाजिरी का, लेकिन यहाँ पे कह रहा नहीं वाला, तो ना तो एक ना तो दो, तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो सही कह रहा है एस बी, एस बी के द्वारा जो बताया गया है वह सही बताया गया है। अगला प्रश्न है, गंभीर रूप से मानसिक क्षीणता वाले बच्चे कैसे होते हैं? जो गंभीर रूप से मानसिक क्षीणता वाले बच्चे होते हैं वह कैसे होते हैं? शिक्षणीय होते हैं, प्रशिक्षणीय होते हैं, दोनों चीज़ें होते हैं या नहीं होते हैं? देखिए, जो मानसिक रूप से अगर क्षीणता वाले बच्चे होंगे तो वो प्रशिक्षणीय हो सकते हैं, शिक्षणीय उतना नहीं होता लेकिन प्रशिक्षणीय वे हो सकते हैं। अगला प्रश्न बाल विकास से पूछा गया कि परिवार और स्कूल के बीच संबंधों पर एपिस्टीन के अध्ययन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं दिया गया है। देखिए, एपिस्टीन के संबंध में देखा जाए, अधिक लोकतांत्रिक घरों से आने वाले बच्चों द्वारा अधिक भागीदारी दिखाई गई, ये सही होगा। वह बताया गया था कि जिन परिवारों में लोकतांत्रिक पद्धति का पालन किया जाता है वह बच, बच्चों के अधिक स्वतंत्रता दिखाई, ये भी आपका होगा। यह बताया गया कि जिन परिवारों में लोकतांत्रिक पद्धति का पालन किया गया था वह स्कूल के प्रति उनका दृष्टिकोण सकारात्मक था, ये भी हो जाएगा। लेकिन हालांकि उन परिवारों से संबंधित ऐसे बच्चों को ग्रेड जहां लोकतांत्रिक पैटर्न का पालन किया गया था निम्न था। देखिए, सभी में अलग दिया गया बताया गया, लेकिन यहाँ पे हालांकि दे दिया गया, तो अपने आप में ऑप्शंस पता चलता है ये अलग है। ठीक है, इन चीज़ों को भी हमें ध्यान देना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने समाजीकरण की परिभाषा दी है कि समाजीकरण उस प्रक्रिया को संदर्भित करता है जो एक काफ़ी असहाय मानव शिशु को एक आत्म जागरूक जानकार व्यक्ति में बदल देता है जो अपने समाज संस्कृति के तरीकों में कुशल होता है। यह किसकी परिभाषा? यह एंथनी गिंडेस की परिभाषा हो जाएगी। शायद हमने ये परिभाषा नहीं पढ़ी थी। ठीक है, पावलोव के सिद्धांत के तहत लार थी, तो ये हमने पढ़ाया था पूरे अच्छे तरीके से। तो लार जो क्या कहलाती है, वह अनुकूलित अनुक्रिया कहलाती है। लार जो होती है अनुकूलित अनुक्रिया हो जाएगी। भाई जैसे वो घंटी बजेगी, घंटी क्या होगी, अनुकूलित उद्दीपन होगा, उसको उद्दीप कर रहा है, लेकिन लार टपकना उसकी अनुक्रिया होगी। घंटी सुन के उसकी अनुक्रिया क्या होती है, लार टपकती है। रविन्द्रनाथ टैगोर का विचार मुख्यतः किसके विचार में शासित था? तो रविन्द्रनाथ टैगोर की बात आई तो वह सार्वभौमवाद की बात होगी। इसके बाद साथियों अगला प्रश्न जो पूछा गया था बाल विकास में कि रेमंड कैटल के सिद्धांत के अनुसार बढ़ती उम्र के साथ ठोस बुद्धि क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस क्या होता है? ये दोस्तों बढ़ती है। रेमंड कैटल के इन्होंने कहा है कि बढ़ती उम्र के साथ ठोस बुद्धि क्या होती है, ये भी बढ़ती है। इसके बाद अगला जो है बाल विकास में प्रश्न पूछा गया था साथियों बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया था कि बंडूरा ने गर्व, संतुष्टि और सिद्धि की भावना को किसके रूप में वर्णित किया है। जब भी अल्बर्ट बंडूरा की बात की जाती है तो आंतरिक सुदृढ़ीकरण की बात की जाती है, क्योंकि इसमें गर्व और संतुष्टि, शुद्धि की भावना, गर्व की भावना, संतुष्टि, सिद्धि की भावना, ये आंतरिक ही हो सकते हैं ना, तो ये आंतरिक सुदृढ़ीकरण इज द राइट आंसर. अगला प्रश्न पूछा गया था कि अधिगम के लिए निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण प्रतिफल और प्रोत्साहन से जुड़ा होता है। तो दोस्तों ऐसा अधिगम के लिए जो दृष्टिकोण प्रतिफल और प्रोत्साहन से जुड़ा हो वह कहलाएगा व्यवहारवादी दृष्टिकोण, क्योंकि प्रोत्साहन शब्द, प्रोत्साहन में व्यवहार बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये चीज़ आपको नोट कर लेना है। अगला जो प्रश्न है कि जन्मजात वृत्ति का निम्नलिखित में से कौन सा पहलू क्रिया अनुप्रयोग से संबंधित होता है, तो वह कहला जाता है संवादात्मक पहलू। ना ही आपका संज्ञानात्मक पहलू होगा, ना ही संवाद होगा, क्योंकि संवाद लड़ाई की बात होगी, यहाँ पे जन्मजात वृत्ति की बात की जा रही है, तो जन्मजात में आपका हो जाएगा सकारात्मक पहलू। क्या होगा दोस्तों? सकारात्मक पहलू इज द राइट आंसर. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस सिद्धांत में जो है जनसंचार के सिद्धांत के रूप में परिभाषा दिया गया है, और वह सिद्धांत है व्यक्तिगत अंतर सिद्धांत, इंडिविजुअल डिफरेंस थ्योरी। अगला प्रश्न बाल विकास में क्या पूछा गया था दोस्तों कि उस अधिनियम का नाम बताइए जिसे समावेशी व्यापक माना जाता है, जिसका उद्देश्य भारत में दिव्यांग व्यक्तियों को समान अवसर प्रदान करना है। तो यहाँ पे समावेशी व्यापक की बात है, समावेशी व्यापक में दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 आ जाता है। इसके साथ ही दोस्तों अगला प्रश्न है, एक शिक्षक को ब्लैक बोर्ड पर लिखते समय निम्नलिखित में से किस बिंदु पर ध्यान केंद्रित नहीं करना है। देखिए सुपाठ लेखन यानी, यानी कि जो बुक में लिखा है वही आपको बोर्ड में लिखना, सही तरीके से लिखना। अगला है आरेखों में बहुरंगी चाक का प्रयोग करना, ये भी सही बात है। ब्लैक बोर्ड पर सीधी रेखा करना, ये भी सही बात है। लेकिन प्रवाही लेखन का प्रयोग करना है ये आपका यहाँ पे नहीं होगा, ठीक है। तो शिक्षक को ब्लैक बोर्ड में क्या ध्यान नहीं करना है, प्रवाही लेखन का ध्यान नहीं करना, बाकी सारा ध्यान करना है। अगला, जीन पियाजे जी के मानसिक विकासात्मक सिद्धांत में निम्नलिखित में से किस चरण का बौद्धिक विकास समय के वस्तुीकरण का द्वारा चिन्हित होता है? तो पियाजे जी के मानसिक विकास की बात की गई है तो वह संवेदी गतिक अनुकूलन की अवधि होगी। क्यों होगा? क्योंकि बौद्धिक विकास के समय वस्तुकरण द्वारा, वस्तुकरण की बात आई है तो वह होती संवेदी गतिक अनुकूलन अवधि की बात करेंगे। अगला प्रश्न पूछा गया था बाल विकास में कि एक श्रवण बाधित बच्चे के सीखने में काफ़ी समय देना पड़ता है। किसमें? भाषा सीखने में काफ़ी समय देना पड़ता है।
और अंतिम प्रश्न पूछा गया था कि संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में किसने विकास के चार चरण अर्थात संवेदी पेशी अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूल संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, तो ये चार अवस्थाएं तो सभी लोग जानते हैं किसकी बात होगी, ना वाइगोत्स्की की बात होगी, यहाँ पे बात होगी तो केवल जीन पियाजे जी की बात होगी। ठीक है, तो I hope सभी लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे ये सारे क्वेश्चंस के पेपर को। I hope सभी लोग अच्छे तरीके से डेली हमारे सेवन पी एम में सारे डे बाई डे जो है सॉल्व पेपर करेंगे, अच्छे तरीके से आपको समझाएंगे, इसके बाद क्लास स्टार्ट करेंगे। क्योंकि देखिए एग्जाम होगा, मैं बता देता हूँ, नवंबर से दिसंबर तक एग्जाम खींचेगा, तो तैयारी हमें आराम से तीन से चार महीने का समय आराम से मिलेगा। तो जो लोग क्वालिफाइड नहीं हैं तो वो अच्छे तरीके से बेहतर करें, जो क्वालिफाइड हुआ और बेहतर तरीके से करें, क्योंकि इसके बाद जो है सिलेक्शन का एग्ज़ाम होगा, इसके बाद वैकेंसी आएगी, तो आप लोगों को जो क्वालिफाइड है उनके लिए और प्रैक्टिस करें और अभ्यास करें और मजबूती से तैयार करें। ठीक है, तो सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। मिलता हूँ आपके अगले सॉल्व पेपर के साथ, अगली क्लास के साथ। धन्यवाद सभी का साथियों, जय हिंद।